सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकॉन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो अंसर करने के लिए ये सब फ्री है अगर वीडियो ची लगे तो थाम जब करें असलाम अलेकूम वेलकम टू मैं चैनल कुक विट शाहिन आज मैं आप से कीमा बर्यानी बनाने की रस्पी शेयर कर रहे हूं चले अपनी रस्पी को हम स्टार्ट करते हैं पोना का मैंने ओल लिया ओल गरम हो चुगा हुआ है सबसे पहले इसमें प्याज शामिल करेंगे प्या जिल्डे कार्लिक पेस्ट शामिल कर देंगे यह पिक मैंने चौपर में चौप कर लिया पाइं तीन से चार अवे मैं हरी मिच्छे शामिल कर दीती है वह भी चौप कर लिया है साथ ही इससे बहुत यचा फ्लेवर आएगा तक्रीबल स्पून भरते हैं प्याज चिंजर ता कियमा चेश जामिल करेंगे कियमा प्याज चिंजर गार्लिक पेस्ट और रियम के पेस्ट केश्ते और कर दिया हैं अब इसमें कियमा शामिल करेंगे किमा मैंने 700 ग्राम लिए किमा शामिल करने के बाद प्याजों के साथ जैसे किमे का थोड़ा से कलर चाहिने हो देगा बाकी स्पाइसिस एड़ करेंगे योगर्ट आड़ करेंगे बहुत ही जबदस कीमा वर्याली बनके रोड प्राई कीजिएगा किमे को में प्याज और जिंजर गार्लिक पेस्ट के साथ अच्छे से प्राई कर लिए कलर भी चेंज हो चुका अगए अब हम टमाटर आड़ करेंगे टमाटर मैंने दो लाज साइस के लिए तो बारी काट र साथ ही हम नहीं एड़ कर देगे एक प्याली धर के शुकने साथ ही आड़ कर देंगे तो प्राईबल स्पोन जज़्यानी मसाला अड़ करेंगे व्र्यानी मसाला आप किसी भी ब्रेंड का ले सबीग है गाहती है ऑन टीजी स्पून लैवर प्सुलम इछ पीसिए भी अगल करेंगे लास्ट में हम वान टेबल स्पून नमक आड़ करेंगे स्पाइस आप अपरी मर्जी से कम या ज्यादा कर सकते हैं चुकि अलड़ी बियानी मसाले में भी नमक होता है अब अची तरह से मिक्स करेंगे करने के बाद हम कवर कर देंगे और मीडिया फ्लेम पर पकाएंगे अब स्पाइस आड़ करने के बाद अची करा मिक्स कर लिया है नियानी मसाला एक ए बान टीस्पून शरोफ मिच पीश शीवी आप अपने मर्जी से कम या ज्यादा कर सकते है अगर आप ज्यादा स्पाइस करते हैं तो ज्यादा शामिल कर दें पानी आम इसमे अड़ नहीं करेंगे चुक्कि और प्याज और दही मगारे का पानी रिलीज होगा अब हम कवर कर देंगे और मीडियो फ्लेम पर हम कीमे को पकाएंगे कीमे को मैंने पकने के लिए रख दिया मीडियो फ्लेम पर तुसी त बबल मैंने तक्रीम पन केजी लिए उनको अदे खंटे के लिए अब ती टेबल स्पून नमक अड़ करेंगे जब भी आप बिर्याने बनाएं उसमें नमक ज्यादा अड़ करें चाबल जो बोले कलें ताकि नमक हमारा बैलस हो ज़ाए और पानी भी ज्यादा शामिल करें 1 टेबल स्पून ओयल एड़ करेंगे इससे मारे चाबल जरा खिले के लिए बनेंगे और चंद कतरे विनीगर के अब थोड़ा से मिस करेंगे मिस करने के बाद हम कवर कर देंगे जैसे ही कुबाल आजएगा फिर इसमें हम चाबल एड़ करेंगे अब चाबल शामिल करेंगे चाबल मैंने 1 kg लिए तक बना आदे घंटे के लिए मैंने बिक हो दिया था बहुत अबर्दस पंतिया कीमा बर्यानी जुरो ट्राइ किजिएगा इस रेस्पी को मिस करेंगे चाबलों को अब तक रिबाद 80% करेंगे बाकी चाबल हमारे दम में अच्छे से सौक हो जाएंगे जैसे 80% पूक हो जाएंगे पानी ड्रेन कर देंगे चाबलों का पानी ड्रेन कर दिया है कि में को अब बहुत जबर्दस कुश्बू आ रही है अब हम इसमें पांस से चीए दुप आलू बहारे शामिल करेंगे अलू बहारे डालने के बाद 2-3 मिन के लिए हम कवर करेंगे इसके बाद भूनने के बाद फिर हम कीमा बढ़्यानी की तहें लगांगे दू-3 मिन के लिए कवर कर दिया खा अलू बहारा डालने के बाद हम मेडियू फ्रेम पर कीमे को भूलेंगे तरी भी आ चुकी है रहते कीमा भूंज़ाएगा फिर हम चावूं की तहह लगाएंगे किमा बर्यानी की तहहें लगाना चूला बंद कर दिये कीमा बर्यानी की तहहें लगाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले चावलों की तहहें लगाएंगे जरूर ट्राइ किजिए गा जैसे चावलों की तया गालेक उसके बाद हम कीमे की तया लगाएंगे उसके बाद फिर से लास्ट में चावलों की तया लगाएंगे चावलों की एक तया लगा लिए अब कीमे की एक तया लगाएंगे चिकन बिर्याली तो हम अक्सर बनाते रहते हैं आप केमा बिर्याली ट्राइ करें बहुत इजबर्डस बनती है डावतों में बनाएं साभी बहुत लाइक करेंगे बच्चे केमे की तेह लगा दी है अब आखिर में चाबलो की तेह लगाएंगे चाबलो की तेह लगा दी है अब आखिर में चल्द कत्रे केमा के आड़ करेंगे इससे बहुत ही जबर्दस खुश्भू आईगी और आखिर में हम फूट कलर शामिल करेंगे ड्राइ इससे बहुत इच्छा कलर आई ना हाथ की मदे से थोड़ा सा ऐसे चाबलो में मिक्स कर दें में आप फूट कलर आड़ करदी है कहाथ किस पौन तकुर फूट कलर था अब am में लगाएंगे झाल स्टाट में हाई फ्लेंगे बाद में लो फ्लेंगे तस मिट के लिए लो फ्लेंपर दम लगा दिया था कीमा बर्यानी आप आपको डिशोट करके लिखाती है। बहुत ही मज़ेदार कीमा बियानी तियार है। उमीद है को आज की मेरी रेस्पी पसांद आई होगी। अगर आज की रेस्पी पसांद आई है। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कुमेंट करें और शेयर करें, थेंक यू